Morning students bvn Online classes में आपका स्वागत है। आज हम क्लास सिक्स के चैप्टर फोर पढ़ाने जा रही हूँ, album हिंदी से। इसमें इसमें कहानी है, इस पाठ में एक गरीब ब्राह्मण और एक सेठ की जजमान की कहानी है। पढ़िएगा तो कहानी तो अच्छी है, रोचक है, लेकिन आप लाइन बाय लाइन पढ़ करके और मेरे अर्थ मिला करके ध्यान दीजिए, पढ़िए। मैं एक ब्राह्मण और एक सेठ की कहानी है। इसमें शादी राम और लाला सदानंद लाला सदानंद दोनों के बीच की कहानी है, ठीक है। शादी राम और लाला सदानंद। कभी शादी राम सदानंद जी से पाँच सौ रुपये लिए होंगे कर्ज, ये दिखाया नहीं लेकिन लिए होंगे, इस कहानी से पता चलता है। वे बार बार पैसे लौटाने के लिए एक एक पैसा जमा करते थे। एक बार उन्होंने जमा करते करते अस्सी रुपया तक आ गए थे और उन्हें लौटाना था पाँच सौ रुपया। इसमें जब चार पैसे जमा होते थे तो उनके घर में इस तरह कार्य आ जाते थे कि उन्हें पैसा खर्च करना ही पड़ता था और सारे पैसे उड़ जाते थे। फिर उन्हें टेंशन बनता था, चिंता बनता था कि मैं उन्हें पैसा लौटा पाऊँगा या नहीं। किंतु यह बार बार उनके दिमाग में यह बात बर्छी की तरह चुभते रहता था, पर वे कुछ नहीं कर पाते थे क्योंकि उचित खर्च तो रुकेगा नहीं। वे गरीब ज़रूर थे परंतु दिल के साफ थे। उन्हें लगता था कि मैं हमेशा उऋणी रहूँ। <coughs> ऐसे भी ब्राह्मण जो हैं ईमानदार होते हैं और वे ब्राह्मण ही थे, गरीब तो थे लेकिन उदार दिल के थे। लाला सदानंद भी पैसे की जिक्र भी उनसे कभी नहीं करते थे। फिर भी उन्हें ऐसा लगता था शादीराम को कि मैं इनका पैसा दे दूँ तो मेरा सिर दर्दी नहीं रहेगा। यह पूछते उन्होंने उदासी से बताते हैं कि ये सारी पत अब एक दिन की बात है कि सदानंद शादीराम के घर आते हैं और बहुत सारी अलमारी में पुस्तकें देख करके उनसे पूछते हैं कि ये सब क्या है। शादीराम बताते हैं कि ये सारी पत्रिकाएं हैं।
मेरे बड़े भाई जो हैं पत्रिका के शौकीन थे। वे हमेशा तरह तरह की पत्रिकाएँ मंगाया करते थे और पढ़ा करते थे। यह देख करके लाला सदानंद जी बोलते हैं कि दिखाइए तो इसमें किस तरह के चित्र हैं। और शादीराम कुछ पत्रिकाएँ खोल करके दिखाता है। रंग बिरंगे तरह तरह के चित्र देख करके वे मन में विचार करता है और सदानंद कहते हैं कि ऐसा करो कि इसे अच्छी अच्छी तस्वीरें जो है यह इसमें से निकाल लीजिए और निकाल करके मुझे बताइए ताकि मैं इसे एक album तैयार करूँगा और आपके नाम से विज्ञापन छपवा दूँगा। इससे क्या होगा कि कुछ पैसे आपको मिल जाएँगे। ऐसा सोचता है और शादीराम को आदेश देता है कि मैं आपको जिस तरह कहता हूँ, आप ध्यान से इसे तस्वीर अच्छी अच्छी तस्वीरों को छाँटिए और मेरे पास जमा करिए। उसमें से अच्छे अच्छे तस्वीर के उन्होंने छाँटे और जा कर के सदानंद के पास बताए कि इतना दो हज़ार पुस्तकें उसने छाँटे। उसमें सदानंद बोले कि कोई अगर चित्र का शौकीन होगा तो इसे खरीद लेगा और विज्ञापन उसके नाम से छपवा दिए। उसके बाद में आप उसके बाद में विज्ञापन के द्वारा प्रचार प्रसार हुआ। पंडित शादीराम को यह आशा न थी कि कोयले में भी हीरा मिलेगा। फिर लाला सदानंद की बातों को मानकर शादीराम बताए हुए कार्य करता है। फिर कुछ दिन बाद एक पत्र आता है ऑर्डर के लिए, फिर दूसरा मांग करता है और इसे एक हज़ार रुपये मनी ऑर्डर करता है। शादीराम की खुशी का ठिकाना नहीं रहता है। फिर वह पाँच सौ रुपये लाला जी को देने के लिए जाता है। पैसे लेने लाला जी पैसे लेने से इनकार करता है कि मैं तो आपका जजमान ही हूँ, फिर थोड़ी सी मदद के लिए क्या लौटाना है। शादीराम आग्रह करके पैसे दे देता है। इसकी उदारता को इसकी उदारता को देख करके सदानंद का मन भर आता है। मन ही मन वह सोचता है, भला पैसे लौटा करके भी मनुष्य इतना प्रसन्न हो सकता है। ऐसा अनुभव उन्होंने पहली बार किया। छह महीने बाद लाला सदानंद बीमार पड़ते हैं। पंडित जी उनके पास माला फेरते हैं और गीता के पाठ सुनाते हैं। कुछ ही देर बाद वे बेसुध हो जाते हैं, माने बेहोशी की तरह हो जाते हैं। उसके घर वाले इधर उधर जाते हैं, तब तक शादीराम उसके सिरहाने तक जाते हैं और उसके सिरहाने से album पा कर के फिर चिंतित हो जाते हैं कि मेरा ही album है, अब तक तो मैं ऋणी था, लेकिन अब तो लगता है कि यह ऋण उतर नहीं पाएगा और यह ऋण दुगना हो जाएगा। यह सोच करके वह फिर दोबारा चिंतित हो जाते हैं।
जब सदानंद का होश आता है, तब शादीराम से album ले लेता है और धीरे से बोलते हैं कि मैं इसे सेठ जी से मंगवा लिया था। इस तरह कह करके उसे सांत्वना देते हैं और उसे संतुष्टि कराते हैं कि आपके, आप ऋणी ही हैं, आप ऋणी नहीं हैं। ठीक है, इसका लेखक सुदर्शन जी हैं और प्रश्न उत्तर के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, बाय, ओके।